हेलो गाइज, आज इस वीडियो में जानेंगे निषेचन और निषेचन के प्रकार। प्रकार में जानेंगे अंतः निषेचन और बाह्य निषेचन। तो चलिए आसान भाषा में समझते हैं। सबसे पहले समझते हैं निषेचन। अंडाणु एवं शुक्राणु को आपस में मिलना निषेचन कहलाता है। अंडाणु जो महिलाओं में होता है और शुक्राणु जो पुरुषों में होता है, और ये दोनों जैसे ही आपस में मिलते हैं तो ये निषेचन हमारा हो जाता है। ठीक है, तो चलिए अब समझते हैं प्रकार। अंतः निषेचन इंग्लिश में कहते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन। जब अंडाणु एवं शुक्राणु का मिलन मादा के शरीर के अंदर होता है तो अंतः निषेचन कहलाता है। उदाहरण में देख सकते हैं मनुष्य, जानवर, पंछी और कीट। इन सारे जीवों में ना अंदर अंडाणु और शुक्राणु आपस में मिलते हैं, मादा के शरीर के अंदर आपस में मिलते हैं, तो ये हो जाता है अंतः निषेचन। ठीक है, चलिए अब समझते हैं बाह्य निषेचन। बाह्य निषेचन इंग्लिश में होता है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। जब अंडाणु एवं शुक्राणु मादा के शरीर के बाहर मिलते हैं तो बाह्य निषेचन कहलाता है। उदाहरण में देख सकते हैं मेढक और मछली, ये जीवों में ना बाहर अंडाणु और शुक्राणु आपस में मिलते हैं। ठीक है, तो आप आसान भाषा में याद रखिए कि अंडाणु और शुक्राणु जब शरीर के अंदर आपस में मिलेंगे तो वो होगा अंतः निषेचन, और शरीर के बाहर आपस में मिलेंगे तो वो होगा बाह्य निषेचन। ठीक है, I hope आप इसे आसान भाषा में समझ गए होंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।